जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का UTKARSH ACADEMY KHILCHIPUR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे प्रमुख महापुरुषों के समाधि स्थल। पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोग जानने वाले हैं जो आपके आगे आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। तो चलते हैं आज का पहला क्वेश्चन जैसे आपके सामने दिखाई दे रहा है, उदय भूमि किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा के आर नारायण। यानी प्यारे साथियों, जो उदय भूमि है के आर नारायण का समाधि स्थल कहलाता है। ये भारत के दसवें राष्ट्रपति थे। इतनी जानकारी इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, स्मृति स्थल किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी जो थे उनका समाधि स्थल स्मृति स्थल कहलाता है और ये सबसे कम समय तक भारत के प्रधानमंत्री रहने वाले व्यक्ति हैं। अगला क्वेश्चन अगर बात करें, नारायण घाट किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा गुलजारी लाल नंदा। ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब हो जाएगा। और भारत के चौथे प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा थे जिनका समाधि स्थल नारायण घाट कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, कर्म भूमि किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? तो इसका सही जवाब आपको याद रखना है शंकर दयाल शर्मा का समाधि स्थल कर्मभूमि कहलाता है। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। और भारत के ये नौवें राष्ट्रपति रहे हैं शंकर दयाल शर्मा, इतनी जानकारी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, समता स्थल किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जगजीवन राम। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। जगजीवन राम का समाधि स्थल समता स्थल कहलाता है। और याद रखना, पचास सालों तक सांसद रहने का रिकॉर्ड जगजीवन राम के नाम पर है। और उसके बाद स्वतंत्रता सेनानी भी ये रहे हैं भारत के, तो इनका समाधि स्थल याद रखना है समता स्थल हो जाएगा। एकता स्थल किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? तो इसका सही जवाब आपको याद रखना है ज्ञानी जैल सिंह। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब हो जाएगा। ज्ञानी जैल सिंह भारत के सातवें राष्ट्रपति रहे, तो इनका समाधि स्थल आपको याद रखना है एकता स्थल। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजघाट किस व्यक्ति का समाधि स्थल हो जाएगा? तो जो राजघाट समाधि स्थल है महात्मा गांधी का समाधि स्थल कहलाता है। और महात्मा गांधी को आप सभी जानते होंगे, भारत के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी एंड भारत के गुजरात राज्य में इनका जन्म हुआ पोरबंदर नामक स्थान पर, तो इनका समाधि स्थल जो है राजघाट कहलाता है।
किसान घाट किस व्यक्ति का समाधि स्थल हो जाएगा? तो इसका सही जवाब आपको याद रखना है चौधरी चरण सिंह। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और चौधरी चरण सिंह जी जो थे भारत के पांचवें प्रधानमंत्री रहे, तो इतनी जानकारी आपको याद रखना है। अभय घाट किस व्यक्ति का समाधि स्थल हो जाएगा? तो सही जवाब आपको याद रखना है मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई का समाधि स्थल अभय घाट कहलाता है और मोरारजी देसाई भारत के चौथे प्रधानमंत्री रहे, इतनी जानकारी आपको याद रखना है। अगला इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चैत्या भूमि किस व्यक्ति का समाधि स्थल हो जाएगा? तो इसका सही जवाब आपको याद रखना भीमराव अंबेडकर। ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही जवाब हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। भारत के संविधान के रचयिता भीमराव अंबेडकर का समाधि स्थल कहलाता है चैत्या भूमि, इतनी जानकारी आपको याद रखना है। महा-, महाप्रयाण घाट किस व्यक्ति का समाधि स्थल कहलाता है? तो इसका सही जवाब याद रखना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसका सही जवाब पहला वाला ऑप्शन हो जाएगा। और भारत के प्रथम राष्ट्रपति रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनका समाधि स्थल याद रखिएगा महाप्रयाण घाट। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वीरभूमि। तो वीरभूमि किसका समाधि स्थल हो जाएगा? तो वीरभूमि हो जाएगा राजीव गांधी। राजीव गांधी का समाधि स्थल वीरभूमि कहलाता है और भारत के ये सातवें रा-, प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने काम किया, राजीव गांधी। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है शक्ति स्थल किस व्यक्ति का समाधि स्थल हो जाएगा? तो इंदिरा गांधी इनका नाम याद रखना है, ऑप्शन नंबर दो। इंदिरा गांधी का जो समाधि स्थल कहलाता है शक्ति स्थल कहलाता है और भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री रहने का रिकॉर्ड इंदिरा गांधी के नाम है। इतनी जानकारी आपको याद रखना है। विजय घाट किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? तो इसका सही जवाब याद रखना लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल विजय घाट कहलाता है। तो भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री, इनका विजय घाट समाधि स्थल आपको याद रखना है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है शांतिवन किसका समाधि स्थल कहलाता है? तो याद रखना पंडित जवाहरलाल नेहरू का समाधि स्थल शांतिवन कहलाता है और ये भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। इतनी जानकारी इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है। तो ये थे पंद्रह वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस वीडियो में हमने जाने। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाने में इस वीडियो को मदद करें। यदि चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।